गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा हाई फ्लो नेज़ल कैनुला के बारे में। इसका मैं Live Demonstration भी करूंगा, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एक पेशेंट है, 37 ईयर ओल्ड मेल, RICU में एडमिट हुआ है ARDS के साथ में। पेशेंट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में है, इसका रेस्पिरेटरी रेट 40 पर मिनट है, SpO2 85 है, पल्स रेट 140 है, BP नॉर्मल है। अब ये पेशेंट आया RICU में, रेजिडेंट ने नेज़ल ऑक्सीजनेशन लगाया। क्या ये ऑक्सीजन सफिशिएंट है पेशेंट के लिए? अब आप इमेजिन करिए कि पेशेंट का रेस्पिरेटरी रेट 40 है और जैसा कि हम जानते हैं कि रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में टाइडल वॉल्यूम भी बढ़ जाता है, तो इस पेशेंट का मिनट वेंटिलेशन जो कि respiratory rate into tidal volume होता है वो लगभग 30 लीटर्स निकल के लाएगा। और हम नेज़ल कैनुला से कितना ऑक्सीजन दे सकते हैं? 2 लीटर, 3 लीटर, 4 लीटर। अब आप इमेजिन करिए कि पेशेंट को 30 लीटर्स की रिक्वायरमेंट है 1 मिनट में और हम लोग दे रहे हैं 5 लीटर, तो पेशेंट का बाकी का ऑक्सीजन 25 लीटर्स उसको रूम से लेना पड़ेगा। तो ये क्या करेगा, ये पेशेंट को और डिस्ट्रेस कराएगा, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ेगी, जिससे कि पेशेंट इम्प्रूव नहीं होगा। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? ऐसे में हमें एक डिवाइस की ज़रूरत है जो कि पेशेंट की मिनट वेंटिलेशन की रिक्वायरमेंट पूरा कर सके। मतलब अगर 30 लीटर ज़रूरत है उसको वो तो 30 या उससे ज़्यादा दे सके। तो ऐसे में डिवाइस काम आती है HFNC, जिसको हम HFNO भी बोलते हैं, that is high flow nasal oxygenation. मतलब हाई फ्लो देना है नेज़ल कैनुला के थ्रू। क्या ये पॉसिबल है? यस, ये पॉसिबल है। इसके बेनिफिट्स क्या हैं? ये एक हाई फ्लो डिवाइस है जो कि FiO2 100% तक दे सकता है। इस डिवाइस से एनाटॉमिकल डेड स्पेस कम होता है, जिससे CO2 wash out में हेल्प मिलती है और वर्क ऑफ ब्रीदिंग भी कम करता है। इसमें हम ह्यूमिडिफायर एयर देते हैं, इसका मैं बेनिफिट बताऊंगा। ये एक पीप भी प्रोवाइड करता है, that is end expiratory pressure, okay, और ये एयरवे रेजिस्टेंस कम करता है। तो let's discuss one by one. जैसा कि मैंने बताया था अपने पेशेंट्स में कि रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में मिनट वेंटिलेशन बढ़ जाता है। अगर हम उतना मिनट वेंटिलेशन नहीं देंगे पेशेंट को, वो रूम से एयर खींचेगा और एयर रूम से एयर खींचने में उसको डिफ़िकल्टी होगी, जिससे वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ता जाएगा तो पेशेंट की मसल फटीग होगी, जिससे पेशेंट का टाइप 2 रेस्पिरेटरी फेलियर में चला जाएगा। HFNC क्या करता है, जितना फ्लो रिक्वायरमेंट है उतना फ्लो दे सकता है, इसलिए HFNC better होता है अगर पेशेंट्स का मिनट वेंटिलेशन रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो।
डेड स्पेस, सबसे पहले हमें जानते हैं कि डेड स्पेस क्या होता है। डेड स्पेस एयरवे का वो हिस्सा होता है जिसमें कि परफ्यूज़न नहीं होता है। मतलब एयर तो होती है लेकिन उसमें से ऑक्सीजन लेने के लिए ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है। ऐसा कौन सा एरिया होता है? ऐसा होता है nasopharynx, pharynx, larynx up to terminal bronchiole. जो इसमें जो हवा होती है वो परफ्यूज़न में काम, वो वेंटिलेशन परफ्यूज़न में काम नहीं आती है। ओके, HFNC से हम हाई फ्लो ऑक्सीजन देते हैं, जो एनाटॉमिकल डेड स्पेस होता है उसमें भी ऑक्सीजन बढ़ जाता है, जिससे क्या है, डेड स्पेस कम हो जाता है। आप जानते हैं कि HFNC से हम हाई फ्लो ऑक्सीजन देते हैं। जब हाई फ्लो ऑक्सीजन देते हैं तो हाई फ्लो ऑक्सीजन बाहर भी आएगा। ऐसे में क्या होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड जो पूरी तरह से वॉश आउट नहीं हो पा रही थी डेड स्पेस के कारण, वो भी बाहर आ जाती है। तो इससे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का रीब्रीदिंग कम होता है। ओके, तो डेड स्पेस कम होने से ऑक्सीजनेशन बढ़ता है, CO2 लेवल कम हो जाता है। अब है increase FRC, functional residual capacity. ये क्या होता है, पेशेंट जब टाइडल ब्रीदिंग करता है, पेशेंट सांस छोड़ने के बाद में लंग्स में जितनी एयर बचती है उसको FRC कहते हैं। HFNC high flow device है, ये एयर दे रहा है विद 100% FiO2, तो इससे FRC भी बढ़ जाती है। इसका मतलब जो वेंटिलेशन में जो ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट होती है उसका लेवल बढ़ जाता है, इससे कि पेशेंट का परफ्यूज़न और वेंटिलेशन दोनों अच्छा हो जाता है, गैस एक्सचेंज अच्छा हो जाता है। इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं ये हम Live Demonstration में देखेंगे, पर मोटा-मोटा मैं बता दूं कि इसमें एक ऑक्सीजन इनपुट होता है जिससे कि हम ऑक्सीजन दे सकते हैं। ह्यूमिडिफायर होता है जो कि इंस्पिरेटरी एयर को ह्यूमिडिफाई करता है। हीटिंग ट्यूब्स होती हैं, जो गर्म हवा होती है उसको नेजल कैविटी तक ले जाने के लिए हीटिंग ट्यूब्स होती हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट नेज़ल कैनुला होता है जो कि HFNC का मेन पार्ट होता है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। ह्यूमिडिफिकेशन, हम लोगों को पता है कि हमारे एयरवे में सीलियरी मूवमेंट होता है। इससे क्या होता है, जो स्पुटम जो कि कंटिन्यूस बनता रहता है वो बाहर आता है, क्योंकि सीलियरी मूवमेंट डाउनवर्ड से अपवर्ड की तरफ होता है। इससे क्या होता है, स्पुटम बाहर आता रहता है। अगर ह्यूमिडिफिकेशन नहीं होगा तो सिलियरी फंक्शंस अफेक्ट हो जाती हैं।
इससे क्या होगा, जो सिक्रीशन बाहर आना चाहिए था बाहर नहीं आएगा, स्पुटम अंदर रह जाएगा, जिससे कि इन्फेक्शन बढ़ने के चांस रहेंगे, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन रहेगा और पेशेंट का वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगा। इसलिए हमें ह्यूमिडिफायर देना होता है। इसमें ये जो हम नेज़ल कैनुला या फेस मास्क में देते हैं उसमें ह्यूमिडिफिकेशन थोड़ा सा रहता है, ना के बराबर रहता है, लेकिन इसमें हम लोग प्लेंटी ऑफ अमाउंट में ह्यूमिडिफिकेशन देते हैं। वार्म एयर, वार्म एयर का फ़ायदा क्या है कि एक तो हमारी बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली इसमें एयर दी जाती है। हमारी बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री होता है, उतने ही टेम्परेचर पर अगर एयर दी जाए या ऑक्सीजन दी जाए तो जिससे कंफर्टेबल होता है पेशेंट को। सेकंड बेनिफिट, अगर ठंडी हवा देंगे तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए बॉडी को एक्स्ट्रा कैलोरी बर्न करनी पड़ेगी। अगर वार्म एयर देंगे तो बॉडी को कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना है। जो पेशेंट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में है उसकी एनर्जी एक्स्ट्रा बर्न होगी, कब? जब हम कोल्ड एयर देंगे। तो ये वार्म एयर देने का फ़ायदा है कि पेशेंट कंफर्टेबल होता है और उसका एनर्जी एक्सपेंडिचर कम हो जाता है। मेन पार्ट है नेज़ल कैनुला। जो नॉर्मल नेज़ल कैनुला होता है इससे थोड़ा सा अलग होता है। इसमें प्लाएबल नेज़ल प्रॉन्ग होते हैं इसमें ये, जो कि बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि उसका डायमीटर नेज़ल कैविटी से 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि अगर पूरा नेज़ल कैविटी ऑब्स्ट्रक्ट कर देंगे तो CO2 को बाहर जाने की जगह नहीं मिलेगी, जिससे CO2 retention होगी। इस वजह से 50% से कम नेज़ल ब्लॉक होना चाहिए। दूसरा बेनिफिट क्या है इसका, ऑर्डिनरी नेज़ल प्रॉन्ग से जब हवा जाती है तो वो हवा पोस्टीरियर नेजोफेरिंक्स से टकराती है, जिससे कि म्यूकोसा ड्राई हो जाती है और क्रस्टिंग हो जाती है। ये प्रॉब्लम इस नेज़ल कैनुला में नहीं आती है, क्योंकि इसमें इसका जो प्रॉन्ग होता है काफ़ी सॉफ्ट होता है, जिससे कि हवा एकदम से अंदर नहीं जाती है। तो ये वेलोसिटी को कम कर देता है, फ्लो को कम नहीं करता है, वेलोसिटी कम कर देता है, जिससे कि ड्राई नेज़ल म्यूकोसा नहीं होगी और पेशेंट कंफर्टेबल रहेगा।
ये हर पेशेंट के लिए साइज़ अलग-अलग होता है। एडल्ट में यूजली तीन साइज़ के आते हैं, large, medium, small, depends on diameter of nasal cavity. ये 19 एम एम, 15 एम एम और 14 एम एम के तीन आते हैं। ये पीडियाट्रिक में चार टाइप के आते हैं जो कलर कोडिंग होती है। प्रीमेच्योर के लिए रेड कलर का होता है जिसमें कि मैक्सिमम फ्लो 8 लीटर पर मिनट देते हैं। न्यूनेटल साइज़ येलो कलर का होता है जिसमें कि हम 8 दे सकते हैं। इन्फेंट ब्लू होता है, पीडियाट्रिक ग्रीन होता है। तो अलग-अलग कलर कोडिंग के हिसाब से अलग-अलग बच्चों में हम नेज़ल प्रोंग लगाते हैं। अब इम्पोर्टेंट पार्ट, सेटिंग कैसे करते हैं। HFNC में हम तीन चीज़ सेटिंग करते हैं, temperature, flow, FiO2। Temperature कितना होना चाहिए? Almost equal to body temperature, that is 30 degree centigrade. अगर पेशेंट वार्म एयर टॉलरेट नहीं कर रहा है उसका टेम्परेचर कम कर सकते हैं, 34 कर सकते हैं। यूजली हम लोग 37 सेट करते हैं। फ्लो, फ्लो करते हैं according to requirement of minute ventilation. Patient का टाइडल वॉल्यूम कितना है, पेशेंट की रेस्पिरेटरी रेट कितनी है। अगर रेस्पिरेटरी रेट 50 है और टाइडल वॉल्यूम 750 है तो उसके अकॉर्डिंगली पेशेंट का फ्लो रेट 40 के आसपास सेट करेंगे। ये एक रूल है कि फ्लो रेट पेशेंट के मिनट वेंटिलेशन के बराबर रखेंगे या थोड़ा सा उससे ज़्यादा रखेंगे, ताकि पेशेंट्स को एक्स्ट्रा एफर्ट ना करना पड़े ऑक्सीजन लेने में, कहाँ से, इन्वायरमेंट से। Okay, then F I O two. F I O two depend करेगा पेशेंट का ऑक्सीजन सैचुरेशन कितना है। सैचुरेशन कम है तो F I O two hundred percent तक रख सकते हैं, अगर सैचुरेशन ठीक है तो यूजली 50 रखते हैं। तो इनिशियली जब पेशेंट आता है तो मोटा-मोटा फ्लो उसका 30 लीटर पर मिनट रखते हैं और सैचुरेशन 60% रखते हैं। ये कैसे घटाना है या कैसे बढ़ाना है, ये एक इम्पोर्टेंट डिस्कशन है। पेशेंट लगाने के बाद में एक घंटे बाद मॉनिटर करते हैं, ABG भी करते हैं। अगर पेशेंट का टैकीपनिया कम हुआ है, से फॉर एग्जांपल पहले 40 था अब 30 हो गया है, इसका मतलब पेशेंट का मिनट वेंटिलेशन रिक्वायरमेंट कम हो गया है। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? ऐसे में हमें फ्लो रेट कम करना चाहिए। पहले आप 40 दे रहे थे, अब उसको 30 कर दीजिए।
पेशेंट का सेचुरेशन जो पहले 86% था अब वो 100% हो गया है। इसका मतलब पेशेंट का सेचुरेशन इम्प्रूव किया है, ऐसे में हम एफ आई ओ टू कम कर सकते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि फ्लो रेट पेशेंट का मिनट वेंटिलेशन के हिसाब से सेट होगा और एफ आई ओ टू पेशेंट के ऑक्सीजन सेचुरेशन से डिसाइड होगा। Is clear? चलिए आगे चलते हैं। इसका एक इम्पॉर्टेंट फीचर है PEEP, positive end expiratory pressure. आपने बलून देखा होगा, बलून जब नया नया होता है उसको फुलाने के लिए ताकत लगानी पड़ती है, पर लेकिन एक बार थोड़ा सा फूल गया तब उसको फुलाने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। एग्जैक्टली यही पीप का कंसेप्ट है। पेशेंट सांस छोड़ने के बाद में उसके एयरवे में जो प्रेशर होता है उसको पीप बोलते हैं। यूजली प्रेशर नहीं होता है क्योंकि हमारे लंग्स के अंदर सरफेक्टेंट होता है जो कि सरफेस सरफेस टेंशन रिड्यूस करता है, जिससे कि इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन ए आर डी एस के पेशेंट में सरफेक्टेंट कम हो जाता है, जिससे कि पेशेंट इन्फ्लेशन करने में दिक्कत आती है। अगर हम पीप दे देंगे तो ऐसे पेशेंट्स में थोड़ा सा प्रॉब्लम कम हो जाती है। कितना पीप देते हैं इससे? यूजली 10 लीटर फ्लो देने पर 1 सेंटीमीटर का पीप जनरेट होता है ये, लेकिन शर्त है कि माउथ क्लोज होना चाहिए। अगर पेशेंट मुंह खोल देगा तो ये पीप कम हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 0.5 टू 0.7। ओके, दूसरा इसका बेनिफिट है ये ऑटो पीप भी कम करता है। ऑटो पीप क्या होता है? ऑटो पीप होता है जब पेशेंट एक्सपिरेटरी फेज में कंप्लीट एयर इवैक्यूएशन नहीं कर पाता। मतलब जैसे पेशेंट ने 500 ml इनहेल किया तो 500 ml एक्सहेल करना है, लेकिन फास्ट ब्रीदिंग होने के कारण अगर पेशेंट 500 में से 450 ही एक्सहेल कर पाता है, इसका मतलब 50 ml हर ब्रेथ में उसका अंदर इकट्ठा हो रहा है, वो ऑटो पीप क्रिएट करेगा। तो इसका बेनिफिट HFNC लगाने से है। HFNC में जो पीप क्रिएट होगा उससे ऑटो पीप कम हो जाएगा। इसकी डिटेल के बारे में मैं अलग वीडियो बनाऊंगा जब मैं वेंटिलेशन का वीडियो बनाऊंगा मैं। ओके, इसकी इंडिकेशन क्या है? इंडिकेशन होते हैं, यहाँ भी पेशेंट की रिक्वायरमेंट हाई है, जैसे cardiogenic pulmonary oedema, mild to moderate ARDS, bronchoscopy करने से पहले, ब्रोंकोस्कोपी करने के दौरान, पोस्ट ब्रोंकोस्कोपी, क्योंकि आप सब जानते हैं कि ब्रोंकोस्कोपी में डिसैचुरेशन होता है।
प्री इंट्यूबेशन, प्री इंट्यूबेशन में हमेशा ऑक्सीजन दिया जाता है। अगर पेशेंट का ऑक्सीजन बहुत कम है, HFNC से दे रहे हैं, तो ये पेशेंट के लिए बेनिफिशियल होगा। इवन ड्यूरिंग इंट्यूबेशन, क्योंकि इंट्यूबेशन मुंह से किया जाता है और HFNC नाक से दिया जाता है, तो आप नाक से HFNC लगाते रहिए और मुंह से इंट्यूबेट कर दीजिए, तो जिससे कि इंट्रा प्रोसीजर में पेशेंट डिसैचुरेट नहीं करेगा। इवन पोस्ट इंट्यूबेशन, जब पेशेंट इंट्यूबेट हो चुका है तब भी ये डीसैचुरेशन से रोकेगा। DNI, do not intubate status में पेशेंट जो टर्मिनली इल है, जिसको इंट्यूबेशन की रिक्वायरमेंट है लेकिन कंसेंट नहीं है, ऐसे पेशेंट में HFNC से ऑक्सीजन मेंटेन कर सकते हैं। Obstructive sleep apnoea specially children में, ऐसे पेशेंट में भी HFNC use होता है। इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है? HFNC nasal cavity से लगाया जाता है। अगर नेज़ल प्रॉब्लम है, पेशेंट को एपिस्टैक्सिस है, ऑब्स्ट्रक्शन है, नेज़ल ट्रॉमा है, नेज़ल सर्जरी हुई है या फेशियल ट्रॉमा है, ऐसे पेशेंट्स में नेज़ल ऑक्सीजन नहीं लगा सकते। ऐसे पेशेंट में HFNC कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। टाइप टू रेस्पिरेटरी फेलियर, जैसा कि हम जानते हैं कि ज़्यादा ऑक्सीजन देने से पेशेंट का CO2 लेवल बढ़ सकता है, तो पेशेंट जो ऑलरेडी टाइप टू रेस्पिरेटरी फेलियर में है, जिनका CO2 लेवल हाई है, ऐसे पेशेंट में HFNC नहीं लगाना चाहिए। वो पेशेंट जिनको इंट्यूबेशन रिक्वायरमेंट है, इमीडिएटली वेंटिलेटर पर लेने की रिक्वायरमेंट है, ऐसे पेशेंट में HFNC मत लगाइए, क्योंकि HFNC से ऑक्सीजन तो बढ़ जाएगा लेकिन अंदर ही अंदर पेशेंट का CO2 बढ़ता रहेगा और पेशेंट डिटेरियोरेट होगा। तो जो पेशेंट में इंट्यूबेशन रिक्वायरमेंट है, ऐसे में HFNC मत लगाइए, इंट्यूबेट करिए। कार्डियो रेस्पिरेटरी अरेस्ट, उसमें भी HFNC काम नहीं करेगा। तो मोटा मोटा ये देखना है कि पेशेंट्स का मसल्स फंक्शन अच्छा करना चाहिए। अगर पेशेंट को न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, उसकी मसल्स काम नहीं कर रही हैं, रेस्पिरेटरी मसल्स डिसफंक्शन है, ऐसे पेशेंट में HFNC काम नहीं करेगा। मेंटेन HFNC device, हर पेशेंट पे लगाने से पहले इसको क्लीन करना चाहिए, डिसइनफेक्ट करना चाहिए, क्योंकि एक पेशेंट का इन्फेक्शन दूसरे पेशेंट में ट्रांसफ़र हो सकता है। ओके, पेशेंट के कंज्यूमेबल्स जैसे कि नेज़ल प्रॉन्ग है, ट्यूबिंग है, ह्यूमिडिफायर है, हर पेशेंट में चेंज होना चाहिए, क्योंकि ह्यूमिडिफायर में फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, इसलिए एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट ट्रांसफ़र ना हो, इसलिए ये चेंज होना चाहिए।
अगर पेशेंट को लंबे सख्त लंबे समय तक रिक्वायरमेंट है तो उसकी ब्रीदिंग ट्यूब और ह्यूमिडिफाइड चैम्बर हर टू वीक्स में रिप्लेस होना चाहिए और नेज़ल कैनुला हर वन हर एक हफ्ते में रिप्लेस होना चाहिए। डिसकंटिन्यूशन ऑफ HFNC, जैसे मैंने पहले बताया था कि फ़्लो कब कम करना है, जब पेशेंट का मिड वेंटिलेशन रिक्वायरमेंट कम हो जाए। एफ आई टू कब कम करना है, जब पेशेंट का सेचुरेशन मेंटेन होने लग जाए। अगर फ्लो रेट कम करते करते ट्वेंटी लीटर से नीचे आ जाता है और F I O two requirement forty percent से कम आ जाती है, ऐसे पेशेंट्स को हम HFNC हटा के नॉन रीब्रीदिंग मास्क से ऑक्सीजन दे सकते हैं। टू समराइज, इसका एक निमोनिक होता है हाई फ्लो, क्योंकि ये हाई फ्लो डिवाइस है तो उसका निमोनिक भी हाई फ्लो है। H for heated and humidified, जो कि हम एयर देते हैं। इंस्पिरेटरी डिमांड, क्योंकि ये पेशेंट्स की इंस्पिरेटरी फ्लो की डिमांड पूरी करता है। इंक्रीज एफ आर सी, ये लाइटर होता है, more more tolerable than CPAP और BiPAP. Oxygen dilute dilution can minimize oxygen dilution by meeting flow demand. And W for wash out of dead space, ये डेड स्पेस को क्लियर करके सी ओ टू रिटेंशन होने से रोकता है, उसको वॉश आउट कराता है। चलिए अब आगे चलते हैं Live Demonstration के बारे में। हम लोग आईसीयू के अंदर जाएंगे, उसके मशीन्स देखेंगे, क्या-क्या पार्ट्स होते हैं और पेशेंट में Live Demonstration देखेंगे।
चलिए अब हम HFNC का Live Demonstration देखते हैं। पहले मैं इसके पार्ट्स के बारे में बता दूं। ये ऑक्सीजन सोर्स है जो कि सेंट्रल सप्लाई है। ये फ्लो मीटर है, आप फ्लो मीटर में देख सकते हैं ये 50, ये 60। हम लोग मैक्सिमम 60 लीटर पर मिनट तक ऑक्सीजन दे सकते हैं। ये ह्यूमिडिफायर है जिसमें कि डिस्टिल वाटर आता है। ये डिस्टिल वाटर है, इसमें डिस्टिल वाटर ही लेना चाहिए, एनएस या आरएल नहीं लेना चाहिए। ये हीटिंग पाइप है, इसके अंदर से मॉइस्चर और हीटेड ऑक्सीजन जाती है। ये इंटरफेस है, इसमें ये नेज़ल नेज़ल प्रॉन्ग है जो कि काफ़ी सॉफ्ट, काफ़ी प्लाएबल है। इसका बेनिफिट ये है कि एयर की वेलोसिटी कम हो जाती है लेकिन फ़्लो में कोई कमी नहीं आती है। ये फ्लो सेंसर है जिससे कि हीट निकलती है। इसमें से ये ह्यूमिडिफायर निकालते हैं।
ये देख रहे होंगे ये प्लेट है जो कि गर्म हो जाती है, इसी से हीट निकलती है। इसके अंदर पानी होता है जो इस मार्क तक जाता है, इससे ज़्यादा पानी नहीं जाता है। ये इसको हम वापस लगा देते हैं। हम्म, ये वापस लगा दिया। ये इस ट्यूब का फ़ायदा ये भी है, आप इस ट्यूब को देख सकते हैं, इसके अंदर हीटिंग सेंसर हैं। जो सेंसर जो हमने दिखाया था वो उसके अंदर तक आ रहे हैं ताकि हीट बीच में लॉस ना हो। इसके अंदर देख सकते हैं आप। और दूसरा बेनिफिट ये है कि ये ट्रेकियोस्टोमी से भी अटैच हो सकता है ये। चलिए अब हम इसको ऑन करते हैं मशीन को। यहाँ से ये लॉन्ग प्रेस करेंगे, ये ऑन हो जाएगी। इसमें तीन चीज़ें आती हैं। एक ये एफ आई टू होता है, ये फ्लो होता है लीटर पर मिनट में, ये टेम्परेचर होता है। टेम्परेचर यूजली बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली सेट करते हैं, यूजली 37, आ, सेट करते हैं। फ्लो डिपेंड करता है पेशेंट का मिनट वेंटिलेशन कितना है। एफ आई ओ टू पेशेंट का ऑक्सीजन सेचुरेशन अभी 21 दिखा रहा है क्योंकि अभी हमने ऑक्सीजन सोर्स स्टार्ट नहीं किया। यहाँ पे देखो हम लोग ऑक्सीजन ऑन कर रहे हैं, हाँ देखो अभी ये 100% ऑक्सीजन हो गया। अगर हमें फ्लो रेट बढ़ाना है, हम इसको नॉब को घुमाएंगे और लॉक पे ले जाएंगे। लॉक पे ले जाके, ये आप लॉक देख सकते हैं, ये लॉक पे ले जाके इसको प्रेस करेंगे, ये लॉक ओपन हो जाएगा। फिर हम इसको घुमा के हम लोग 45 पे ग्रीन हो जाएगा, इस पर प्रेस करके फिर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये 30 मैंने कर दिया ये। फिर इसको हम दबा देंगे तो ये लॉक हो जाएगा। फिर लॉक क्लोज़ करने के लिए फिर से लॉक पर लेकर आएंगे, फिर प्रेस कर देंगे। इस तरह से ये मशीन फंक्शन करती है।
आज हमने HFNC के बारे में पढ़ा और Live Demonstration देखा। आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो कृपया मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। कृपया इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे। Thank you.